सभी को नमस्कार। आज हम चर्चा करेंगे महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के कारणों पर। इसमें सबसे पहला कारण है पुरुष प्रधानता। भारत में ही नहीं, वरन विश्व के लगभग सभी समाजों में पुरुषों की प्रधानता पाई जाती है। वह शक्ति का प्रतीक माना जाता है। पुरुष अपनी श्रेष्ठता, शक्ति एवं पुरुषत्व को स्थापित करने एवं साबित करने के लिए नारी पर अत्याचार करता है। तो इस प्रकार से ये सबसे पहला कारण है। प्राचीन समय से ही लगभग सभी समाज पितृसत्तात्मक रहे हैं और पितृसत्तात्मक समाज रहने की वजह से समाजों में पुरुषों की प्रधानता पाई जाती है। पुरुष प्रधान समाज होने के कारण पुरुष अपनी श्रेष्ठता, शक्ति और पुरुषत्व को स्थापित करने के लिए नारी पर अत्याचार करता है। दूसरा कारण है स्त्रियों की पुरुषों पर आर्थिक निर्भरता। भारत में स्त्रियों की पुरुषों पर आर्थिक निर्भरता पाई जाती है। पति ही पत्नी का भरण पोषण करता है। ऐसी स्थिति में उसे पति के अत्याचार सहन करने पड़ते हैं। यदि उसे पति घर से निकाल देता है तो वह बेसहारा हो जाएगी और उसको जीवन यापन की कठिनाइयाँ भी सामने आएँगी। इस प्रकार से दूसरा महत्वपूर्ण कारण स्त्रियों की पुरुषों पर आर्थिक निर्भरता है, क्योंकि स्त्रियाँ स्वयं आर्थिक निर्भर, आर्थिक रूप से निर्भर नहीं होती, वे पुरुषों पर निर्भर रहती हैं। तो इस दूसरे कारण की वजह से भी महिलाओं के विरुद्ध हिंसा समाज में देखने को मिलती है। तीसरा महत्वपूर्ण कारण है अशिक्षा। शिक्षा के अभाव के कारण महिलाएँ अपने अधिकारों के प्रति जागरूक नहीं हैं और इसी अशिक्षा के कारण वे यह नहीं जान पाती कि उनके हितों की रक्षा के लिए कौन-कौन से कानून बने हैं, उन पर अत्याचार होने पर उन्हें किन संगठनों की मदद लेनी चाहिए। अशिक्षा उन्हें घर की चार दीवारी तक ही कैद करके रख देती है और वह अत्याचार सहने के लिए मजबूर हो जाती है। इस अशिक्षा की वजह से भी महिलाओं के विरुद्ध समाज में हिंसा देखने को मिलती है। नेक्स्ट है महिलाओं के प्रति विद्वेष। कई पुरुषों में महिलाओं के प्रति विदेश विद्वेष की भावना होती है, जिसे वे उनके प्रति अत्याचार करके शांत करते हैं। जिन लोगों को अपने जीवन में भूतकाल में किसी स्त्री ने तंग किया हो या जिसका प्रेम असफल हो गया हो, वह संपूर्ण नारी जगत के प्रति बदले की भावना से प्रेरित होकर कार्य करता है।
उसके मन में स्त्रियों के प्रति घृणा एवं ईर्ष्या इतनी गहराई से बैठ जाती है कि उसके जीवन का उद्देश्य ही नारी उत्पीड़न हो जाता है और वह नारी को अपमानित करने में ही सुख की अनुभूति करता है। इस प्रकार से जो विद्वेष है, वह भी महिला अत्याचारों के लिए, महिला हिंसा के लिए उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट है सामाजिक कुप्रथाएँ। भारत में अनेक कुप्रथाएँ प्रचलित हैं, जिनमें बाल विवाह, पर्दा प्रथा, दहेज प्रथा, विधवा पुनर्विवाह का अभाव आदि प्रमुख हैं। इन कुप्रथाओं का शिकार महिलाओं को ही होना पड़ता है और उनसे संबंधित अत्याचार भी महिलाओं को ही झेलने पड़ते हैं। ये कुप्रथाएँ भी महिलाओं के विरुद्ध हिंसा का महत्वपूर्ण कारण है। नेक्स्ट है पारिवारिक तनाव। पारिवारिक तनाव भी महिलाओं के प्रति अत्याचार के लिए उत्तरदायी है। जब पति पत्नी के स्वभाव में सामंजस्य नहीं होता, उनके विचारों में अंतर होता है, तब भी पुरुष अपने को पत्नी पर थोपने का प्रयत्न करता है, उसे अपने अनुकूल बनने के लिए बाध्य करता है और अगर वह अनुकूल न बनने एवं विरोध करने की स्थिति में होती है पत्नी, तो पत्नी पर जुल्म किया जाता है। तो इस प्रकार से जो पति पत्नी के बीच पारिवारिक या फैमिली में कोई तनाव पाया जाता है, परिवार में कोई तनाव पाया जाता है, तो वह भी महिला हिंसा के लिए उत्तरदायी है। अगला कारण है पीड़ित द्वारा भड़काना। कई बार पीड़ित स्त्रियों का व्यवहार ऐसा होता है जो पति को अत्याचार करने के लिए प्रेरित करती हैं। उदाहरण के लिए यदि कोई स्त्री अपने पति की दूसरों के सामने बुराई करती है, वह ऐसे लोगों से बातचीत करती है जिन्हें उसका पति कतई पसंद नहीं करता, पति के परिवार वालों के प्रति दुर्व्यवहार करती है, घर की ओर ध्यान नहीं देती है, किसी पराये मर्द से अनैतिक संबंध रखती है, सास ससुर की आज्ञा का पालन नहीं करती, पति के मामले में आवश्यक हस्तक्षेप करती है या उस पर शक करती है, उसे ताने देती हैं, अपमानित करती हैं, तो ऐसी स्थिति में पति का भड़क उठना स्वाभाविक है। पत्नी के प्रति मारपीट, गाली गलौच एवं दुर्व्यवहार करना उसका व्यवहार बन जाता है। कई बार यह भी देखा जाता है कि जिन महिलाओं के साथ बलात्कार हुआ है, वे ऐसी भावभंगिमाएँ एवं मुद्राएँ प्रकट कर रही थी कि पुरुष उसके लिए उत्तेजित हो जाता है। हत्या के मामलों में भी यह पाया गया है कि महिला ने बहस के दौरान ऐसी स्थिति पैदा कर दी कि पुरुष हत्या के लिए उद्वेलित हो जाता है। भगा ले जाने के मामलों में भी लड़कियों ने ऐसा करने के लिए अपनी सहमति दी थी, किंतु पकड़े जाने पर पुलिस एवं माता पिता के दबाव में आकर उसने पुरुष पर जबरन भगा ले जाने का आरोप लगा दिया।
ये कारण है पीड़ित द्वारा भड़काना। जो महिला पीड़ित है अत्याचारों से, कई बार परिस्थितियाँ इस प्रकार की हो जाती हैं कि वह स्वयं ही अपने व्यवहार के लिए उसका स्वयं का व्यवहार ही इस चीज़ के लिए उत्तरदायी रहता है कि उसके विरुद्ध हिंसा का कारण बन जाता है। नेक्स्ट है नशा। वे पुरुष जो शराब पीते हैं या अन्य प्रकार का नशा करते हैं, नशे के दौरान भी पत्नी के प्रति अत्याचार करते हैं। बलात्कार के कई मामलों में यह पाया गया कि बलात्कारी नशे में धुत था। पति शराब पीकर जब घर आता है, पत्नी से कहा सुनी हो जाती है, तब भी वह पत्नी को गाली देने या पीटने का कार्य करता है। इसका कारण यह है कि नशे की हालत में व्यक्ति को अपने द्वारा किए गए कार्यों के परिणामों की जानकारी नहीं होती, जिसके लिए वह होश में आने पर पश्चाताप करता है। ऐसा भी देखा गया है कि कई बार अपराध करने के लिए साहस जुटाने के लिए भी शराब का सेवन किया जाता है। तो नशा भी महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के लिए एक महत्वपूर्ण कारण है। अगला है अपराधी के प्रति निष्क्रियता। कई बार अपराध की शिकार महिलाएँ अपने प्रति किए गए अपराध को बर्दाश्त करती रहती हैं। वे पुलिस या न्यायालय की शरण में नहीं जाना चाहती, अन्य लोगों से मदद लेने का प्रयत्न भी नहीं करती। ऐसी स्थिति में अपराधी को निरंतर अपराध करने की प्रेरणा मिलती रहती है और वह ऐसा करता चला जाता है। नेक्स्ट कारण है परिस्थितिवत परिस्थितिवश प्रेरणा। कई बार परिस्थितियाँ ही ऐसी हो जाती हैं कि व्यक्ति अपराध कर बैठता है। उदाहरण के लिए अंधेरी रात्रि में कोई स्त्री अकेले वीरान स्थान से गुजर रही हो तो वहाँ उपस्थित व्यक्ति बलात्कार के लिए प्रेरित हो जाता है। खेत, खान या फैक्ट्री में स्त्री के अकेले होने पर भी मालिक उसके साथ छेड़छाड़ या अवैध संबंध बनाने का प्रयत्न कर सकता है। तो कुछ परिस्थितियाँ इस तरीके की होती हैं कि महिलाओं के विरुद्ध हिंसा करने के लिए प्रेरणा मिलती है। तो परिस्थितिवश प्रेरणा भी महिला हिंसा के लिए उत्तरदायी है। इस प्रकार से ये सारे कारण जिम्मेदार हैं। ये कारण हमें यह बताते हैं कि किस प्रकार से महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के लिए व्यक्ति प्रेरित होता है। नेक्स्ट हम आगे चर्चा करेंगे महिलाओं के प्रति हिंसा को रोकने के जो उपाय हैं, उन उपायों के बारे में या विभिन्न जो सुझाव दिए गए हैं उन सुझावों के बारे में। इसमें सबसे पहला है आश्रय की व्यवस्था। सरकार और स्वयंसेवी संगठनों को ऐसी महिलाओं के लिए आवास की व्यवस्था करनी चाहिए जो पति और ससुराल वालों के अत्याचार से तंग आकर घर छोड़ना चाहती है, या जिन महिलाओं का अपहरण किया गया है, जिन्हें भगा कर ले जाया गया है, वे जब भी पकड़ कर पकड़ ली जाती हैं तो उनके लिए और जिन्हें मारने की धमकियाँ दी जा रही हैं या फिर जिनके प्रति प्रतिदिन हिंसा हो रही है, ऐसी सभी महिलाओं के लिए जो किसी न किसी हिंसा से पीड़ित हैं, उनके लिए सुरक्षित स्थायी या अस्थायी आश्रय जुटाना चाहिए। सरकार और स्वयंसेवी संगठनों को प्रयत्न करने चाहिए कि ऐसी महिलाओं के लिए वे व्यवस्था करें। दूसरा है रोज़गार की व्यवस्था। स्त्री द्वारा उनके प्रति की जाने वाली हिंसा को बर्दाश्त करने के पीछे एक महत्वपूर्ण कारण है जिसे हम आर्थिक कारण कहते हैं। वे अपने और अपने बच्चों के भरण पोषण के लिए पति एवं ससुराल पक्ष के लोगों पर निर्भर होती हैं। यदि ऐसी महिलाओं के लिए रोज़गार एवं नौकरी की व्यवस्था की जाए, उन्हें छोटा मोटा व्यवसाय करने के लिए ऋण की सुविधा उपलब्ध कराई जाए और परामर्श की सुविधा प्रदान की जाए तो वे अपने प्रति की गई हिंसा को सहन नहीं करेंगी और आत्मनिर्भर बनने का प्रयास करेंगी। अगला जो सुझाव है, वह है शिक्षा की सुविधा प्रदान की जाए। स्त्री पर अत्याचार का एक कारण स्त्रियों का अशिक्षित होना भी है। इसे रोकने के लिए स्त्री शिक्षा का प्रसार किया जाए। जो पढ़ाई छोड़ चुकी हैं और आगे पढ़ाना या पढ़ना चाहती हैं, उनके लिए निःशुल्क शिक्षा एवं व्यावसायिक और अन्य प्रकार के प्रशिक्षणों की व्यवस्था की जाए। इससे उनमें आत्मविश्वास बढ़ेगा, वे अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होंगी और अपने प्रति किए जाने वाले अत्याचारों का विरोध कर सकेंगी। अगला है दंड की व्यवस्था। जो लोग अपनी पत्नियों को परेशान करते हैं, उनकी सामाजिक निंदा की जाए, उन्हें सार्वजनिक रूप से दंडित किया जाए, जिससे कि अन्य लोगों को भी सबक मिल सके और वे ऐसा करने के लिए प्रेरित ना हों। तो दंड की व्यवस्था इस प्रकार की हो कि जो भी व्यक्ति इस तरीके का कार्य करते हैं, महिलाओं के विरुद्ध हिंसा करते हैं, समाज में हर व्यक्ति को उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो सामाजिक निंदा और सार्वजनिक दंड, ये दोनों ही व्यवस्थाएँ महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के लिए अच्छा कदम साबित होंगी। नेक्स्ट है महिला न्यायालयों की स्थापना। महिलाओं के प्रति किए गए अपराध एवं हिंसा की सुनवाई के लिए पृथक से महिला न्यायालयों की स्थापना की जाए, जिसमें अनुभवी और महिला न्यायाधीश हो। इससे सामान्य न्यायालयों में जाने का महिलाओं में जो भय होता है वह समाप्त होगा। वे अपनी बात को इन न्यायालयों में साफ साफ कह पाएँगी। ऐसे न्यायालयों की सुनवाई एवं कार्यवाही सार्वजनिक रूप से ना हो, उसमें केवल न्यायाधीश, परिवादी एवं पीड़ित महिला की मदद करने वाले लोगों और आरोपियों को ही आने की इजाज़त होनी चाहिए। अगला है कानूनी सहायता एवं परामर्श। पीड़ित महिलाओं को कानूनी सहायता प्रदान करने एवं उनके विवादों को निपटाने के लिए स्वयंसेवी संगठनों को आगे आना होगा और वे मुफ़्त में ऐसी पीड़ित महिलाओं की मदद करें एवं उन्हें उचित सलाह देकर उनका मार्गदर्शन करें ताकि वे पुनः सुखी जीवन व्यतीत कर सकें।
अगला सुझाव है महिला संगठनों का निर्माण। पीड़ित महिलाओं को अत्याचारों से मुक्ति दिलाने, उन्हें कानूनी एवं आर्थिक सहायता देने, उन्हें नैतिक संबल देने, उनमें आत्मविश्वास जगाने के लिए अधिक से अधिक महिला संगठनों की स्थापना की जाए। ऐसे संगठन पीड़ित महिला के प्रति ससुराल पक्ष वालों से बातचीत करे, सास ससुर से बातचीत करे, उन पर सामाजिक व नैतिक दबाव डालकर समस्या का समाधान करने का प्रयत्न करें। व्यक्तिगत स्तर के स्थान पर यदि महिला द्वारा सामूहिक रूप से प्रयत्न किए जाएँगे तो वे अधिक कारगर होंगे। तो जो महिला संगठन बनाए जाएँ वो इस प्रकार के बने कि वे वास्तव में पीड़ित महिला और उसके उसको जो व्यक्ति पीड़ित कर रहे हैं उन दोनों के बीच समझौता कराएँ तो ये जो प्रयत्न हैं ये अधिक कारगर साबित हो सकते हैं। अगला है वैचारिक परिवर्तन। महिलाओं के विरुद्ध हिंसा एवं अपराधों को रोकने के लिए लड़कियों के माता पिता के विचारों में भी परिवर्तन लाना होगा। वे लड़कियों का बचपन से ही इस प्रकार का समाजीकरण करते हैं कि उन्हें पति परमेश्वर की धारणा सिखाई जाती है। उन्हें कहा जाता है कि पति के घर डोली जाती है और अर्थी भी वहीं से उठती है। स्त्री को सहिष्णु होना चाहिए आदि। ये ऐसे संस्कार होते हैं कि स्त्री सब कुछ बर्दाश्त करती रहती है और प्रतिरोध नहीं करती। वे अपनी पुत्रियों को विवाहित एवं विधवा, जिन्हें उनके पति पीटते हैं या ससुराल वाले दुर्व्यवहार करते हैं, को उनकी इच्छा के विरुद्ध ससुराल में रहने को मजबूर करती हैं। वे उनको अपने घर नहीं बुलाते हैं। सामाजिक कलंक के डर से वे अपनी पुत्री को बलि का बकरा बना देते हैं। तो ये जो विचार प्रारंभ से हमारे समाज में चले आ रहे हैं, इन सभी विचारों में परिवर्तन की आवश्यकता है। तभी महिलाओं के विरुद्ध हिंसा में कमी आएगी या इस पर रोक लग सकेगी। जब तक हम इन विचारों को परिवर्तित नहीं करेंगे, महिलाओं के विरुद्ध जो अत्याचार हो रहे हैं वे समाज में बने रहेंगे। दूसरी ओर महिलाओं को भी निष्क्रिय रूप से अत्याचार नहीं सहना चाहिए। उनको अपने दमन एवं शोषण के प्रति जागरूक होना चाहिए, उनका विरोध करना चाहिए। न्यायालय, कानून एवं अपने परिजनों से मदद मांगनी चाहिए। उनके द्वारा अत्याचार सहने का प्रभाव उनके बच्चों पर भी पड़ता है और उनके बच्चों का व्यक्तित्व का सही विकास नहीं हो पाता है। इसीलिए सर्वप्रथम स्वयं महिलाओं को ही ये कदम उठाना होगा, उन्हें जागना होगा, विरोध प्रकट करना होगा, तभी वे संकट की स्थितियों से मुक्त हो पाएँगी। आज की चर्चा में बस इतना ही। धन्यवाद।